कि नमस्कार क्षा बारा में आज डे वर नेंटी टू में अवर रहें नेक्स टोपिक सल रहे हैं अवना फोटोन की अवदार्णा चेप्टर संख्या चलता अबना तेरा राजसांपूर का जो है परखाश विजद परखाव और द्रबित रहेंगे इसमें नेक्स टोपिक अव जाता है लेकिन एक नम्र के लिए कई चार बाते हम इसमें करेंगे चोड़ी जाता है सबसे पहली बात तो फोटोन की अवदार्णा कंसेप्ट को फोटोन है क्या है कि विकीर्णे जो होती है वह उर्जा का इस्थानात्रण छोटे-छोटे पैकेट के रूप में करती है वि कि व्षा जो है वो चोटे-छोटे पैकेट या बंदल के रूप में ट्रांसफर होती है और उन छोटे पैकेट को उर्जा की जो उन्हीं को कहते हैं पोटोन के देते हैं यह इसके लिए दूसरा जो वर्ड है वो क्या है क्वांटा की विकेडों में उर्जा का इस्थाना द्रण चोटे-चोटे पेगट के या अब बंडलों के रूप में होता है जीने हैं को टोन के अब देखो इंसे सम्द्रीज क्योश्चन कैसे आथे विससे हम पहले भी बात कर चुके हैं दुबार अप्रिक कर लेते हैं वह बात बार हो आइंस्टाइन की प्रकाश विद्यों से में कर तो अपने पढ़ी हैं उसके अबने बात कि थी इस इकोल डू क्या हो रहा है है तो एक बात तो यह ध्याना कि फोटोन की जो हुजा है वह हमेशा किसमें निर्बल करते हैं आवर्थी पे एच क्या प्लांग कॉंस्टेंट है 6.62 इंटू 10 इस बावर माइनस 30 को जूट से कि विल्यों रहती है तो कॉंस् इसकी और बता सकते हैं एक बात दूसरी बात पोटोन की जो अर्जा है वह ध्यान रखें हमेशा आवर्थी पे निर्बल करती है तो अगवेग बदल जाता है इसलिए वहां तरफ्ञ देरे भी बदल जाती है यह अप्टेक्स में आता है यहां पर भी इम इसकी बात कर रहे और हम क्या करते हैं इसलिए बदलेगा तो लेमडा भी बदलेगा तो उत्तर बदलेगा इसका मतलब लेकिन यह लेकिनश susi 2 बदलेगी तो भी सब्सक्राइब भी और हेग्यों तो इसकी हम बात करें आगे अब इसको फॉल्म करते हैं आगे इस इको टू क्या है एच नियू तो यहां ए बराबर क्या रिख सकते हैं एच सी अपॉन डेम्टा अब आपको तरंग दे रहें के रूप में मान दे रखें तो यह फोर्मला लगा देंगे अगर आवर्थी के र कि यह तो आगे इसकी कोमन बात अब बात करते हैं फोर्टोन के विशेस्ता है यह कुछ लेते हैं प्रोपर्टी को फोर्टोन के गुण क्या क्या विशेस्ता है सबसे पहली बात तो फोर्टोन का दो वेग है वो परकाश के वेग के बराबर होता है फोर्टोन किस वेग से करता है परकाश के वेग से गति करता है थिकैंग निर्वास में इसका वेग्वह test को करतась we कि कर्वों में जुए कि परकास के वेक की दराबर होता है तो परकास का वेक इतना है तो इसका भी कितना होगा है तीन गुणा आठ यह एक बात दूसरी बात इसमें पोटोन का जो इस्थिर द्रिव मारने वह सुनने उता है इसका मदलब इस तीर अवस्था में पोटोन का कोई अस्थितो नहीं होता तिक है लिए इस तीर अवस्था में को दोन का कोई एस्थितू नहीं होता क्योंकि पोटोन का इस्थिर दुर्यमान सुनने होता है आप दुर्यमान सुनने इसका मतलब वहां को सही भी कोई करनी नहीं है इसका मतलब कोई अस्थितू नहीं है पोटोन का इस्थिर अवस्ता में तो वह ही निवा तो अब बात करते हैं तो गतिशी लवस्ता में तो गतिशी लवस्ता में तो क्या होगा एम इस इक्वल टू एम नोट अपोन अंडरूट वन माइमस वी स्थिर अपोन सी स्थिर एम क्या है कंड का गतिशी लवस्ता में द्रेवान युक्रा किर वस्ता में तो क्यंकि गत्याद करता है तो उसके साथ तरह बी संबद रहती है तरह चलती है तो यहां कण का इस्थिव द्रयमान यह है तो गतिशील अवस्था में इसका द्रयमान है तो वहां सब्सक्राइब करते हैं तो गतिशील अवस्था में आप एक शिक्ता सिद्दाइब करते हैं उस इस्थिति में यह सिद्दाइब नियम लागू नहीं होता है है सबस्था नहीं कर सकता और सिद्दाबना ओट प्र आपकेशन के प्याजाय आकर ned कोई प्रकाश्च तो अगर अगर उसका वेग परदाश के बराबर हो जाएं जिसा में दिया गया कि नहीं कर सकता है बराबर क्या हो जाएं सिए और यह किसी पी संख्या में अगर जीरो का डिवाइड करेंगे तो क्या देगा अनन्त आजाएं और इसका मंदब उसका द्रयमान क्या हो गया अनन्त तो नहीं हो सकता इसलिए यह बाए जोश्ततिति है यह बाड़ी जोश्तिति है वोनीड हो सकती इसी लिए शीजुाणा का वेग पर प्रकाश के बराबर नहीं कर सकता है तो कली है कि अब बात करते हैं पोटोन अंब बात नमर्चाइज पोटोन का समभेग यह बात नियुमेरिकल के लिए सको बात करेंगें किस तरह की निमेरी कलावें यहां से पोर्टोन का समभेंगें क्या होगा वो निकालेंगें देखो इस इकोल तो चाहिए निकलेंगें पर्टिकल इस बात दूसरी बात एक हमने प्लांग की चोरी में क्या पढ़ आइस्टाइन प्लांग की चोरी यह उसके जिसमें इस इकोल टू एश निए और एश का मदलब के यहां दूसरी अपॉन लेम्टा अब यह दो यह वी देवह लिए यह यह वी के इकवल है यह बराबर तो आरे चिसमी क्या होगी कंड की उर्जा तो चाहिए कंड के रूप में वेक्त कर लें चाहिए तरंग के रूप में वेक कि यहां से बराबर पूट करने दोनों को एन सी इस इकोल टू क्या होगए एच़ को लेंडा इंचन क्या है जब किसी कंड की बात करते हैं लेकिन हम किसकी बात कर रहे हैं इसलिए यह परकाश के लिए परकाश के लिए परकाश के लिए किसके बराबर होता है सब्सक्राइब कर देंगे वह परकाश करते लिए ने हैं यह सब्सक्राइब करें यहां से लिए अपां मेंसे होगहाइए हम दुवारा लिखे हैं और क्या लिख सकते हैं अगर किसी कण की बात करें वहां बात करें किसी कणकी तो इसके साथ तरंग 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 वह संबत रहती है तो उसी सिती में क्या होगा एच अपॉन अपॉन है यहां बात करें तो समय कमान है चाप लेंटा के बराबर होता है तो आपको थरंग दे जाए और डाइक समवेग बूस ले रहेए तो इसलिए चोटे के लिए बहुत में बात बात करेंगे पूछ ले यहां से पूछ ले जाते हैं इसमें सम्भेग और तरग धेरे में क्या संबंद होता है तो पी बावाइच अपन लेपटा होता है लेपटा देखर तरग वह सम्भेग का माद पूछ लें तिक अब इस बात इस पे भी थोड़े से मिपोर्टेंट निष्कस निकल दे जो आम पटेंट तो गें एक बार को कोफो अंगलें अधिक है यह उन्सिपृइमाan तो बड़ेarna duty लोगल का मासो फोटॉड मासो इस हो ऐतुआ है पोट flowing को ऑगगर सितन होता है पोटका और विब्रेवान करतेंगे लिभी वह इना सबने अपर को फॉसका आना सेमियाद सकते इसपोरम सब्सक्राइब यहां से चाहिए निकालना चाहते हैं तो हमारे पास इक्वेशन में होना भी तो चाहिए तब दो करेंगे बागी विल्ली को दूसरी तरफ ले जाएगे लेकिने आप नहीं है तो इस equation का ही हम क्या करेंगे यूज करेंगे तिके अब अपने बात देगो m का दोमान निकाल यहां से क्या देगा e upon c square आदेगा c square multiply में इदर आके divide में चला गया अब e बराबर क्या है h new है e बराबर क्या होगा है h new upon c square new बराबर क्या होता है h upon c square ऐसा कैसा new बराबर होता है c upon lambda तो यह cc क्या हो गया cancel out हो गया तो क्या गया यहां से m is equal to h upon c lambda तो जहां दखना h upon lambda अगर आ रहा है तो तो यह संभेग है ठीक है संभेग है ना और यह सब्सक्राइब यहां क्या यहां से भी डर्यमान हम डाया कर सकते हैं देखो पी किसकी तगार रखा था था हमने एंसी की जए तो वही तो equation है यह वही है वह उसी को सोल की अगया है चाहे दोनों को बराबर जैसे आपने यहां बराबर रखके वही बात है यहां बीव क्या होगा है निकालना तो सीधर आगे डिवाइड में सब्सक्राइब तो इस तरह से इसको सॉल्वन किया जा सकते हैं तो यह क्या है यह पॉट्रों की बीशेश साए हैं क्योंकि पूच्छन आता है तो नॉर्मली एक वर्ड में हमारा उत्तर होता है वहां पूच्छ रहे और इसमें लिखने हैं वह तो आट से विज़ें तो यहां से यहां तो इबराबर क्या है एच्ज नियू से इसलिए पॉट्टों की दो प्रक्राइब निर्बार करते रिक दो अब करते हैं इसलिए तो आ हमाज़ग से दूसरे माज़ग में जाता है तो उसकी आवर्ती नह नहीं बदलती है आवरती नहीं बदलती है इसलिए उसकी उर्जा भी नहीं बदलती है जब फोटों एक माध्यम से दूसरे माध्यमी से दो तिन निश्करस निकलेंगे भूद अधर पूर्टों कि एक माध्यम से कि दूसरे माध्यमी जाता है तब उसकी आवर्टी कि ए परिवर्टीत रहती है तब यह बात जा रगना है यह पैटकून बात है तब उसकी उर्जा एक समान रहती है यह बदलती नहीं है कुछ भी लिखने उसका मतलप क्या हूँ कि यह भी कोई पोटोन है परकास उर्जा मुझे भात करने और इदढ़ सगर माध्यम यहां तक जब इरण सिटाओ यहां क्या होगा यहां वर्टी पम्छे ऊब हीर्टी नहीं बदल दीघ यहां ग обязates तो यहां की उर्जा क्या रहेगी उर्जा भी नहीं बदलेगी तरंग देरा बदल जाएगी इसलिए मैंने शुरू में बात कि कि उन्यू इस इस पर नहीं करते हैं तो यहां वह नहीं लगाना है क्यों कि सी जो किसी कण की बात करें किसी दीकेंद्न की बात प्रैइंटि तो सी क्या है निर्वात में प्रकाश्ट अवहिए घेंट अश्ता और जाते हैं काथ में करता है तो उसका वेक किसी के बराबर नहीं होता है यानि तिन मोड़ा Jackie पड़त हैeffect से इति चिजिए घ़न सनंगती है है यानि से सब्सक्राइबगरना यानि द्यालगना सम्बंद किस से यह लिग रहा हों щее यह B पता ओयर CIVE POS और जब माते बदलता है तो तरण का वेत बदलता है वेत बदलने की वज़े से उसकी तरंग धेरे बदलते ठीके हिए आवर दिपक्रियको फिए थूरे बदलती है । तो यहां ये बाप दोलेए की मांड्यययम पढ़िवर्थी दोनें perceived माध्यम परिवर्थित होने पर तरंग धीरें परिवर्थित होती है तो यह इतनी बाते हैं जो सामने आप इनको ध्याद दोगे तो इसको टोपिक में कोई गिलती नहीं होगी तक बढ़ लें परिवर्थित हों के अच्छ यहां से निष्कर्श निखा रहीं तो आप इसको रिवाइज करतें पर नेक्स्ट ग्लास में करेंगे झाल झाल